हेलो विवर्स मैं हूँ शबीना मुम्ताज और आप देख रहे हैं मेरा यूटुब चैनल मुम्ताज किचन आज मैं बनाने जा रही हूँ फिश फ्राई रस्टोरेंट वगरा में जो मिलता है उस तरह का बनाऊंगी और यहाँ पर उसके लिए मैंने एक कीजी फिश ले यह त इसको अच्छा से क्लीन कर लिया है और इस तरह का में लगाना है अब देख सकते हैं पूरा बन तक है ताकि मासाला जोह है वह अच्छाए से अब्ज़ब कर पाए यह मैरे नेट होको है यह देख सकते हैं यहाँ पर पूरा डीप डीप कट है इससी तरह तीनों को मैंने ले हुआ है और थूरा हल्दी और नमक डाल खेया हुआ है इस तोग है मसाले में हमने यह बेशन है डेढ़ चम्चा बेसन है आधी चम्ची अल्दी है है यह यह पर अजवाइन है यह बहुत जरूरी है चुक्रिकर टला हुआ होता है हेवी कुछ सब्क्रूग होती है देहां, यह उप्रो गलिए, पाूदर भी लेता तक कश्मीरी लाल मिर्च पाउदर पाउदर गरम नसाला पाउडर एक चमच है और यह भी एक चमच है लाल मिट्च पाउडर भी एक चमच है और यह वाइट पेपर पाउडर है आप इसकी जगह ब्लैक पेपर पाउडर भी ले सकते हैं काली मिट्च का पाउडर वह कौटर डेस्पूल है यहां पर मैंने लिया है लेशन का पेस्ट चुकर फिस्ट जो है वो थोड़ी उसमें भीक होती है बेसनदापन्थ हो तो यह जादा पड़ता है लेस्ट तो यह डेरग चम्चा है और यहां यहां पर अध्रक का पेस्ट लिया है अध्रक जो है वह आधी चम्चे अपले इसलिए कि फिस्ट टूटने के चांसे होते हैं और यहां पर लैसन का पेस्ट है प्यास का पेस्ट है तो यह एक चम्चा लिया है और लैसन का जो पेस्ट है वो डेट चम्चा एक चम्चा चमने लिया है और यहां पर अधर का पेस्ट है बहुत थोड़ा पड़ीगा अधरक अगर आप जाधा डाल देते हैं तो फिश आपके तूट जाएगे और यहां धन्या पत्ती है और नीमबो है अधालों को साइट पर रख दीते हैं अधर किसी बटन में रख लें अधर को एक पर हैंता सब बॉच करें अधर कि अधर में साले मिलाना शुरू करती है फॉर्ट ये बेसन है दो चंची बेसन है बहुत थोड़ा आधी चंची तक्रिवर नाधी चंची हल्दी अजवाइं कश्मेरी मिर्च पाउडर एक चंची है गरम मसाला पाउडर गरम मसाला अक्सर क्या करते हैं कि फ्रेश डाल देते हैं तो वह तीज ही हो जाता है उसमें मचली से ज़्यादा गोश्ट की खुश्बवाने लग जाती है तो इसलिए यहां पर मैंने पाउडर समाल किया है यह मिर्ची पाउडर था पेपर पाउडर वाइट पीप्र पाउडर वाइट पीपी पाउडर पाउडर जीरा पाउडर तमाल ची प्याद कर दिया लेशन का पेस्ट है यहां पर अदर का पेस्ट प्यास का पेस्ट है नहीं इस्टमाल करती हूँ इसलिए कि फिश बिलकुल सॉफ्ट बाइटी है तो यह फ्रेश क्रीम है इसा बहुत अच्छा टेस्ट किया आता है और दही जो है वो टेंडर का काम करता है तो बिलकुल खराब हो जाता है फिश आप टूट जाती है और माज़ाब ही उसका कम ह यहां पर मैंने धनिया रखा था यह चौप किया हुआ है धनिया एक नीबू को हम इसमें आड़ कर देंगे नीबू का जूस एक पर और एक केजी फिर्श है तो एक नीबू ठीक सही रहता है मिक्स कर लेती है यहां पर मैं वाइल एड नहीं करूंगे इसलिए कि मैरिनेशन जो करना है उसका प्रोसेस बिल्कुल हो जाता है और अच्छे से मसाला नहीं जा पाता है तो आप मसाल इसमें ओइल एड ना करें अवाइड करें तो अच्छा है कि सॉल्ट चेक कर लेते हैं कि फिश में सॉल्ट जो है मैरिनेशन ने थुरा ज्यादा रखें ताकि यह अच्छे से फिर फिश में एक से कम हो जाता है मसाल लगा लूंगी इस तरह और इसमें जो कर्ट्स हैं इस सब पर लगाना है अच्छे से सारे कर्ट पर आप अच्छे से मसाला लगाना है ताकि इसका मज़ा जो है वह अंदर से भी अच्छा हो मसाला हमारा लग चुका है इसके अंदर भी इस तरह लगा दें इसको साइब पर रखती हूँ दूसरा फिच लेला यहां मैं अच्छे से मसाला लगा दोंगी यह पूरा कट में भी मसाले लगाना है अच्छे से इसको लगाएं सारे कटपे और अंदर की तरफ पेट की तरफ सारा मसाला अच्छे से लगा दें यह रड़ी है अब यह तीसरा ले ले मसाला अच्छे से लगा दें इसको मैं कम से कम फिच जो है वो लंबा रखना चाहिए ताकि अच्छे अंदर तक पुरा मसाला चाहिए चिकन वगला तो जल्दी बन जाता है लेकिन फिच टाइम लेता है अच्छे से मैरिनेट होने के लिए तो इसके मैरिनेशन के लिए कम से कम आप चार से पांच घंटा इसको फ्रिज में रखें और बिल्कुल जो ठंडा रहे तब इसको फ्राई करें तब अच्छा अच्छा तीक्रा फिर्श जो है हमारे मैरिनेट हो गया है इसको प्लीन कर लोंगे और इसको चार से पांच घंटे के लिए आप फ्रिज में रखें कुछ इस तरह का हो गया यह फिर्श बिल्कुल मैरिनेट किया हुआ है यह ढग चुका है अब इनको मैं फ्रिज में रख दूंगी तकरीबन चार से पांच घंडे के लिए अब रखें कंग से कम और अगर ओवर नाइट रखते तो और भी अच्छा बनता है तो चलिए मेरिनेट हो जाता है इसको फ्राइए करना है तो चलिए मैं फिर मिलते हूं से अब मुझे तो अब मुझे मैरिनेट करते हूं यहां पर 6 गंडे हो गए है और तो अधिक दिखरा है यहां पर पाल मैंने ले लिया है और इसमें तेल गर्ण लेलिया तो मैं मुस्टर्ड का वइल कुछ आप चहे हैं तो रिफाइंड वाइल या कुछ भी ले सकते हैं चलिए सिश्यस को डालना चुरू कोते हैं यह अभी मैंने ऑफ कर दिया था यहां पर आउं कर दोंगी ने में थोड़ा तेज कर दी स्टार्टिंग में और पिर बाद भी हरके आउं के डालेंगे शुष को अंदर से भी पकना है अब आउं मैं यहां पर देश्पाइण नहीं कर दोगती है आप चाहने कभी राई कर लें उसका हुआए और मज़ा और वह अच्छा होता है कि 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 पर चलाते रहें तक दिल लगी में और इसके नीचे कर दें और अभी तेज बांच्रे पकाएंगे जब इसकी शकल आ जाएगी तो फिर इलटेंगे कर दूएपशिए प्राव tu do ए बड़ी शुषय कोनलेटे थे लेतनुन तो सिलेट में यहां पर इसी तरह मैं सारी फिश को अच्छे से पका लूँगी अभी मैं पाच मिनुट तेज आशु पकाऊंगी और उसके बाद फिर बिल्कुफ सिम कर दें चुकि अंदर से गलना है तो मैं अच्छे से गला के प्लेट में निकाल के फिर आपको नखे लिए फिर्ष हमारा बनकी रिडी है मैंने इसको प्लेट में निकाल लिया है यहां मैंने कैबच लिया था यहां पर और कैबच को बारी कट की प्लेट में पहला ले यहां को कुकंबर डाला है यहां पर मैंने लेमन लिया है और यह इसको इस तरह सजा दूंगे कि यहांते कुछ क्यारेट है गाजर इनको इस तरह कि गार्णिश कर दें कि यह हो भी गार्णिश ही अब आप देख सिकते हैं यहां पर इस तरह का दिख रहा है आप किसी बरे रिस्टोरेंट वगरा या होटेल वगरा में जाते हैं आपको इसी तरह पेश करते हैं तो इसी तरह आप भी बनाएं खाएं और अगर आपको यह रेस्पी परसंद आई हो तो हमें कमेंट कीजिएगा चलें दौा में गयाद रखें लाहाफिस